नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। तो तुला राशि वालों 16 मार्च 2022 से दीवार पर सर पटक पटक कर थक जाओगे, परंतु दुख, दर्द और परेशानियां कम होने का नाम नहीं लेगी। जी हम तो आने वाला यह दिन आपके जीवन में नए और बड़े-बड़े बदलावों को लेकर आने वाला है। सर्वप्रथम दोस्तों, अगर इस दिन का पंचांग देखें तो आपको बता दें, फाल्गुन शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी इस दिन तिथि पड़ रही है। मघा नक्षत्र का निर्माण हो रहा है, धृति योग बन रहा है। साथ ही दोस्तों, सूर्यदेव अपना राशि परिवर्तन कर मीन राशि में आ गए हैं और चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन कर सिंह राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जो कि मित्रों आपके लिए सावधानी भरा संकेत हो सकता है। तो ऐसे में दोस्तों, तुला राशि वाले जातकों के जीवन में आने वाला यह दिन कैसा रहने वाला है, कौन-कौन सी नई स्थितियों को लेकर आ रहा है, इस दिन आपका व्यापार कैसा रहेगा, नौकरी पेशा जीवन कैसा रहने वाला है, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, विद्यार्थियों के लिए, प्रेमी जोड़ों के लिए एवं सबसे महत्वपूर्ण बेरोजगार जातकों के लिए यह दिन कौन-कौन सी शुभ और कौन-कौन सी अशुभ घटनाओं को लेकर आ रहा है, इसकी पूरी 100% सटीक भविष्यवाणी दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो यदि आप सभी भी एक तुला राशि के जातक हैं और बजरंग बली के सच्चे भक्त हैं तो बिना देर करे दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही कमेंट बॉक्स में जाकर सच्चे मन से जय बजरंग बली जरूर लिखें। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं गुरुदेव के आज के खास अनमोल ज्ञान के बारे में। गुरुदेव का ज्ञान बिल्कुल ध्यान से कान लगाकर सुनिएगा, जीवन में आपके बहुत काम आएगा। तो दोस्तों गुरुदेव कहते हैं, माँ बाप पर भी उतना विश्वास रखो जितना आप दवाइयों पर रखते हो। बेशक इनके वचन थोड़े कड़वे जरूर होंगे, परंतु आपके फायदे के लिए होंगे। जी हाँ मित्रों, जिस प्रकार हम बीमार होने पर दवाइयों पर आंख बंद कर कर विश्वास रखते हैं और दवाइयाँ खाकर संयम रखकर ठीक होने का प्रयास करते हैं, इसी प्रकार दोस्तों जीवन में भी तकलीफ आने पर आपको अपने माता-पिता से बात करनी चाहिए, उनसे सलाह लेनी चाहिए। बेशक दोस्तों इनके वचन थोड़े कड़वे जरूर होंगे, थोड़े कठोर जरूर होंगे, परंतु जीवन में आपके बहुत काम आएंगे और आपको एक सही मार्ग दिखा पाएंगे, जिस पर चलकर दोस्तों आपके जीवन में सुख ही सुख आएगा और सभी परेशानियां खत्म होगी। तो यदि आप भी अपने माता-पिता पर भरोसा करते हैं तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जाकर सच्चे मन से जय बजरंग बली जरूर लिख दें। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं तुला राशि की आज की खास महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। तो आपको बता दें, व्यापार से जुड़े जातकों को आज अपने जरूरी दस्तावेजों को संभाल कर रखने की सलाह दी जाती है। जी हाँ मित्रों, इसके अलावा यदि आज आप किसी महत्वपूर्ण दस्तावेज पर हस्ताक्षर कर रहे हैं तो उसे ठीक प्रकार से जरूर पढ़ लें, क्योंकि दोस्तों आज आपके साथ धोखाधड़ी होती हुई नजर आ रही है और जल्दबाजी आपके लिए नुकसानदायक साबित भी हो सकती है। साथ ही दफ्तर में ज़्यादा हंसी मजाक करने से बचिए, अपने सहकर्मियों के साथ इधर उधर की फिजूल की बातों में ना पड़ें। जो काम आपको सौंपा गया है, आपके उच्च अधिकारियों ने जो जो जिम्मेदारी आपको दी है, केवल उन्हीं जिम्मेदारियों को पूरा करने में आज आपका ध्यान होना चाहिए। इधर उधर की बातों में यदि आप ज़्यादा उलझेंगे, ज़्यादा फंसेंगे तो आपके और आपके सहकर्मियों के बीच आज विवाद हो सकता है। पैसों के मामलों में दोस्तों आपको बता दूं, दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। आय से अधिक खर्च होने के आसार बनते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में दोस्तों आपको हमारी ओर से केवल इतनी सी सलाह मिलेगी कि मित्रों खर्चों पर इस दिन आपको लगाम लगा कर रखनी होगी। पैसों के मामलों में अपना हर निर्णय आपको बहुत सोच समझ कर लेना होगा, बहुत सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा। आपकी आय यदि अठन्नी है तो खर्च भी अठन्नी करें। रुपया यदि आप खर्च करेंगे तो आपके कर्जों में बढ़ोतरी हो सकती है। उसी के साथ दोस्तों यदि साझेदारी में आप कोई कारोबार करते हैं तो आपको बता दें, आज आपके द्वारा लिए गए सभी आर्थिक फैसले सफल साबित हो सकते हैं। जी हाँ मित्रों, परंतु आप देखेंगे काम का लोड आज आप पर बहुत ज्यादा रहेगा। साथ ही आज आपके साझेदार का बर्ताव आपके प्रति कुछ ठीक नहीं रहने वाला, जिसके चलते मित्रों आप दोनों के बीच थोड़ी बहुत अनबन हो सकती है। ऐसे में आज आपको हम अपने व्यवहार पर काबू रखने की सलाह देंगे। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि आज किसी भी प्रकार का कोई भी अपशब्द ना बोले, अन्यथा आप दोनों के बीच दरारें पड़ सकती है। आपके मन में आएगा कि इस साझेदारी को खत्म किया जाए, आप इस साझेदारी से अलग हो जाएं, परंतु ऐसा फैसला मित्रों जल्दबाजी में आपको नहीं लेना है। ऐसा ना हो कि अभी आप गलत फैसला ले बैठें और भविष्य में आपको पछताना पड़े। इसलिए ऐसे बड़े फैसले आपको शांति से लेने होंगे और किसी अच्छे अनुभवी व्यक्ति से बात कर कर सलाह लेकर लेने होंगे। साथ ही दोस्तों हर काम में आज आपको परिश्रम अधिक करना पड़ सकता है। ऐसे में आपको यही बताएंगे कि मित्रों कोशिश करना कि आज आप सकारात्मक रह सके, जितना हो सके खुद को तरोताज़ा रख सकें, अच्छा सोच सके, क्योंकि आज आप जैसा सोचेंगे ऐसा ही आपके साथ होने वाला है और नकारात्मक विचारों से आपको दूर रहने की सलाह दी जाती है। और काफ़ी लंबे समय से दोस्तों आपके जितने भी काम अटके पड़े थे, जितने भी काम रुके पड़े थे, यदि आप सही से बुद्धिमानी से उनमें परिश्रम करेंगे तो बहुत जल्द दोस्तों चीजें आपके पक्ष में रुख कर सकती है।
इसलिए गलतियां ना करें, बुद्धिमानी से फैसले लें और समझदारी से आगे बढ़ते रहें। साथ ही व्यापार से जुड़े जातकों को बता दें, बहुत जल्द लाभ होने के आसार बन रहे हैं। जमत्रो कारोबार में लंबे समय से चलती आ रही परेशानियों से अब आपको छुटकारा प्राप्त होगा। छोटी छोटी बातों को लेकर अपने अंदर तनाव उत्पन्न ना करें, स्वयं को ज़्यादा कष्ट ना दें। यह छोटे छोटे सुख दुख दोस्तों जीवन में आते जाते रहते हैं और यदि आपके मार्ग में किसी प्रकार की कोई बड़ी बात आ रही है तो आपको बैठकर बुद्धिमानी से उस परेशानी का सामना करना चाहिए। ऐसे तनाव में रहेंगे, परेशान रहेंगे तो आपके स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ सकता है। इसीलिए परेशानी का सामना कीजिए। यदि आप अपनी बुद्धि का उपयोग करेंगे तो जल्द ही आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही पैसों के मामलों में दोस्तों दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। यदि आप अपनी आमदनी बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं तो आपको अपने प्रयासों में और तेजी लानी होगी। जी हम तो आपके द्वारा की जा रही मेहनत सफल नहीं होने वाली, इसलिए आपको अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। साथ ही आपको बता दें दोस्तों, व्यापार से जुड़े जातकों को आज अपने रुके हुए कामों को पूरा करने का प्रयास करना चाहिए। इस समय लापरवाही और गलती आपके लिए महंगी साबित हो सकती है, इसलिए दोस्तों आलस्य को त्याग कर आपको मेहनत पर ध्यान देने की सलाह दी जाती है। और अगर आप अपना कारोबार आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं, कारोबार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो अपने करीबियों से जो सच में आपके शुभ चिंतक हैं, आपका भला चाहते हैं, ऐसे लोगों से उचित सलाह लेकर आप कोई फैसला ले सकते हैं। बस दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा कि अनजान लोगों को अपने जीवन का कोई भी निर्णय न लेने दे। जब तो आपकी यही गलती होती है कि आप हर किसी व्यक्ति की बातों में आ जाते हैं। कोई भी अनजान व्यक्ति अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई मार्ग दिखा देता है, कोई सलाह दे देता है, तो आप उसकी बातों में बहुत जल्द फंस जाते हैं और आपकी यही गलती दोस्तों आपके लिए इस दिन दुखदाई साबित हो सकती है। इसलिए यह गलती नहीं करना है। अपने जीवन के फैसले आप खुद लीजिए या फिर किसी ऐसे व्यक्ति से सलाह लीजिए जो बहुत ज़्यादा करीबी हो। तो दोस्तों यह थी कुछ खास, कुछ महत्वपूर्ण, कुछ आवश्यक बातें जो कि थी मित्रों खास आपके आने वाले दिन को लेकर। उम्मीद करेंगे दोस्तों कि वीडियो में बताई गई सभी बातें आपको अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही यदि आप भी परेशानियों से गुजर रहे हैं, संकटों में चल रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स में जाकर जय माँ दुर्गा जरूर लिख देना। आपके सभी दुख दर्द और कष्ट दूर होंगे। उसी के साथ दोस्तों यदि आप भी रोजाना ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस को प्राप्त करना चाहते हैं, आगे भी अगर आप सुनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको भी रोजाना ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोस का लाभ प्राप्त होता रहे। तो अभी के लिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं समाप्त करने की इजाजत चाहूंगा। जल्द से जल्द मुलाकात करेंगे आप सभी के साथ पुनः इसी चैनल पर अगली ही एक और इस नई अद्भुत ज्ञानवर्धक वीडियो लेकर। तब तक के लिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।